हेलो एवरीवन, आपके अपने चैनल jasnoor mom vlogs में आपका स्वागत है। तो कैसे हो आप? आई होप सब अच्छे होंगे और अपने घर में सब स्वस्थ होंगे। तो आज है ट्यूसडे और अभी हो रहा है इवनिंग का टाइम, करीब साढ़े सात पौने आठ बज रहा होगा और अभी मैं जा रही हूँ गुरुद्वारे। हस्बैंड जी मंगलवार को गुरुद्वारे जाते हैं, इसलिए लेके जा रहे हैं। तो चलिए अभी तो अब हम लोग निकल चुके हैं गुरुद्वारे के तरफ और ये कुछ रास्ते का व्यू है। और रात में जब निकलो ना, चारों तरफ लाइटिंग ही लाइटिंग ना, बहुत ज़्यादा प्यारा लुक लगता है देखने में भी। और प्लस ना मंदिर वगैरह और गुरुद्वारे वगैरह जाओ तो चमचमाती हुई चारों तरफ लाइटिंग वगैरह देखो तो और ही ज़्यादा मतलब मन है ना तृप्त हो जाता है ये सब देख करके। और यहाँ की फ़ेमस जो आलू कचौड़ी जो होती है, मतलब पकौड़ी टाइप में, बहुत ही ज़्यादा फेमस है यहाँ की। ये ना पाकिस्तान से ये लोग आए हुए हैं, यहाँ पे बना के बनाते हैं, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना। कभी आप लोग अगर लोकल में जो तिलक नगर में रहते हैं ना, ये वो यहाँ के आके खा के देखना, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना कि मैं क्या ही बताऊँ। तो चलिए यहाँ पे मैं गुरुद्वारे की तरफ मैं निकल चुकी हूँ और अब ये बाहर का कुछ ऐसा व्यू है। और यहाँ ना मैं थोड़ी बहुत ड्रेसेस वगैरह देख रही थी, क्योंकि एक तो मेरे साइज़ का ड्रेस जल्दी मिलता नहीं है और एक बार यहाँ पे मिल गया था ना, तो वही मैं देख रही थी कि कैसा है, रेंज वगैरह भी पूछ रही थी। और ये नाइट ड्रेस मैं देख रही थी अपने लिए पहनने के लिए, तो वही मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत देख रही थी। पसंद आया तो ले लेती, नहीं पसंद आया तो नहीं लूँगी। तो देखिए यहाँ पे रेनोवेशन बहुत दिनों से चल रहा था, लेकिन अब ये फाइनली जा कर के काम पूरा लगभग होने ही जा रहा है। थोड़ा बहुत है और जो बचा हुआ है ये भी कंप्लीट हो ही जाएगा। बहुत दिनों से यहाँ तिलक नगर में काम चल रहा है। और देखिए अब हम लोग की नंबर लग तो फ्रेंड्स आप लोग भी अपनी मनोकामना जो भी है मांग लीजिए और मत्था टेक लीजिए, क्योंकि जो भी मनोकामना होती है बाबा जी पूर्ण ज़रूरी करते हैं। क्योंकि यहाँ पे कहते हैं फतेह नगर तिलक नगर गुरुद्वारे में जब भी अक्सर हर मंगलवार, पाँच मंगलवार या सात मंगलवार जब भी आओ, मतलब लगातार आओ, तो आपकी मनोकामना जो भी है पूर्ण होती ही होती है। झोली बाबा जी भर के देते ही देते हैं, खाली नहीं भेजते हैं। ये बहुत लोग कहते हैं और मेरे साथ में भी बहुत बार ऐसा हो चुका है, क्योंकि मेरे साथ ऐसा अच्छा हुआ है तो मैं आप लोगों को ये रिज़ल्ट बता रही हूँ। और सही में भगवान तो है ही हैं, भगवान नहीं होते तो हम लोग कहाँ से होते, तो इसीलिए तो चलिए यहाँ पे हम लोग सामने से भी बाबा जी से मत्था टेक के और आगे बढ़ते हैं, क्योंकि अब अरदास होने जा रहा है। तो यहाँ पे कीर्तन वगैरह हो चुका था। और ये देखिए जहाँ भी जाती है, मतलब घर हो या बाहर हो, इसका तो एक ही रहता है। और यहाँ एक्वेरियम को देख करके इतना ज़्यादा खुश हो रही थी, क्योंकि इसमें बड़ी बड़ी फिशेस वगैरह डांस वगैरह कर रही थी, इधर से उधर चल।
और ये है नेक्स्ट डे का क्लिप, यानी कि वेनसडे का। और जब मैं नाइट में जब घर आ रही थी गुरुद्वारे से तो इतना ज़्यादा आंधी तूफ़ान चल रहा था ना, आंधी इतनी ज़्यादा कि इंसान उसमें मतलब उड़ा के लेके चला जाएगा, इतना ज़्यादा आंधी तूफ़ान हो रही थी। आँख वगैरह में ड्राइव भी नहीं कर पा रहे थे तो ये इन्होंने मेरी पतली वाली चुन्नी ली, उसके बाद फिर ये अपने फेस पे पूरा बाँध लिया, फिर उसके बाद हम लोग ड्राइव करके किसी तरह घर पहुँच गए हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा आंधी में हम लोग फंस गए थे ना नाइट में और हालत ख़राब हो गई थी। तो चलिए यहाँ पे मैं बेडशीट वगैरह बिछा देती हूँ और मैं आपसे कुछ और भी बातें करना चाहती हूँ कि मेरा कुछ दिनों से ब्लॉग बहुत ही ज़्यादा लेट जा रहा है, बहुत ज़्यादा मतलब कह सकते हैं ना कि ये छः सात दिन पर, आठ दिन पर ये मेरा ब्लॉग गया है, क्योंकि कुछ बीच में, उस बीच में मेरा एक्सीडेंट भी हो गया था, क्योंकि ये हमको लेके कहीं जा रहे थे तो पैर में पोल से ही मेरा चोट लग गया था तो पैर में इतनी ज़्यादा चोट आ गई थी मतलब बाहर से तो नहीं आई थी, अंदरूनी चोट आ गई थी तो बैंडेज वगैरह भी लगा के मुझे रेस्ट करना पड़ गया था घर में कुछ दिन के लिए। तो फिर मैंने बेड रेस्ट भी ले ली थी और मतलब सब चीज़ से ही छुट्टी ले ली थी। तो इसके कारण मैं ब्लॉग वगैरह भी नहीं बना रही थी, क्योंकि मैं लेटे लेटे क्या रेस्ट करना था तो क्या ब्लॉग बनाती, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, इसलिए मैं कुछ भी ब्लॉग वगैरह भी नहीं बना पा रही थी। और जब मेरा पैर ठीक हुआ है, तब मैंने कुछ शॉर्ट्स वगैरह डालना स्टार्ट किया है। तो अब फ़िलहाल के लिए अब ब्लॉग वगैरह टाइम टू टाइम जाएगा। जितना आप लोगों ने मेरे साथ में कॉपरेट किया है तो बहुत ही ज़्यादा तहे दिल से आप लोगों को थैंक यू, क्योंकि आप लोगों ने बहुत ज़्यादा मुझे हिम्मत बढ़ाई है और मेरा ब्लॉग नहीं जा रहा था तो कुछ सब्सक्राइबर जो हैं मेरे प्यारे प्यारे, उन्होंने भी कमेंट्स किए थे कि आप ब्लॉग नहीं डाल रही हैं, वीडियो नहीं डाल रही है। तो आपने जो वेट किया है उसके लिए भी थैंक यू. और अब ये वेट आप लोगों का ख़त्म होगा, अब मैं कंटिन्यू ब्लॉग डालूँगी और वीडियो वगैरह आप लोग मैं डालूँगी, तो बहुत ज़्यादा प्यार दीजिएगा और अपनी इस jasnoor mom vlogs को आगे बढ़ाने की प्रेरणा दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे मैं आप लोगों से बातें करते करते मेरी ये आलू और शिमला की सब्ज़ी भी तैयार यहाँ होने जा रही है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पे मैंने तड़का वगैरह लगा दिया है और सूखी सब्ज़ी बनाऊंगी, क्योंकि ये रेसिपी मैंने कई बार शेयर कर चुकी हूँ। तो यहाँ पे सिंपल सी ये सुबह का नाश्ता मैं सबके लिए बना रही हूँ। अभी क्लीनिंग वगैरह कुछ भी नहीं किया है, फ़िलहाल के लिए नाश्ता बना लेती हूँ और नहाई धोई भी नहीं हूँ अभी। तो चलिए यहाँ पे मैं अच्छे से एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दी हूँ और इसको अच्छे से यहाँ पे मीडियम आंच पे भुनाई भी कर लूँगी। और एक तरफ मैंने चॉप टमाटर काट लिया है, टमाटर। तो अब ये जो कपड़े वगैरह है ना, तो ये सब मैंने ऐसे ही छोड़ के चले गई थी, तो ये सब अच्छे से यहाँ पे फोल्ड वगैरह कर लेती हूँ। कपड़े का तो रोज़ का ही रहता है कपड़े मतलब, और तबीयत भी मेरी उस बीच में ख़राब हो गई थी।
कहते हैं कि जब घर की लेडीज़ जब बीमार पड़ जाए या कुछ हादसा हो जाए ना तो सारा चीज़ अस्त व्यस्त हो जाता है, एक बिखर सा जाता है। मतलब कहते हैं ना, बच्चे, परिवार सबको हैंडल करके मतलब दो हाथ नहीं रहते, दस हाथ रहते हैं एक लेडीज़ का, वो सब संभालना पड़ता है। और वही कहते हैं जेंट्स भी आखिर बीमार पड़ जाए, कुछ भी हो जाए जेंट्स को तो लेडीज़ संभाल लेती है, लेकिन लेडीज़ जब हो जाए तो कोई भी उसकी जगह नहीं ले सकता। वही हुआ था मेरे साथ में, करीब मुझे एक सप्ताह लग गया था मेरे पैर को ठीक होने में। तो वही सब सब चीज़ ऐसे ही अस्त व्यस्त हो गई थी। तो फिर धीरे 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 करके संभाला। तो फिर मुझे ना मतलब शूट करने में भी नहीं बनता था, तो इसलिए फिर मैं धीरे धीरे ठीक हुई हूँ। तब उसके बाद मैंने वीडियो वगैरह बनाना स्टार्ट किया। और ये देखिए मैं आपको बल्ब दिखा रही हूँ, ये मच्छर वाला बल्ब है, मच्छर इससे ख़त्म हो जाते हैं, मतलब एक भी मच्छर नहीं दिखते हैं। तो वही मैंने ख़रीदा था दो। तो यहाँ पे ये चलिए सूखे मसाले वगैरह इसको भी मैं यहाँ पे सब्जी में डाल देती हूँ और यहाँ पे ये सब्ज़ी मेरी तैयार हो जाएगी, सिंपल सी सब्ज़ी शिमला आलू की। तो ये नाश्ता मैं फटाफट उन लोगों को बना के दे दी हूँ। और अब यहाँ पे नहा धो करके यहाँ पे जोत वगैरह मैं दिखा देती हूँ माता रानी को, और पूजा सुबह का है वो मैं कर लेती हूँ। वो कहते हैं ना कि मुसीबत आती है और मुसीबत चली भी जाती है, लेकिन उस मुसीबत को बोल्ड बन करके सामना करना पड़ता है। और हिम्मत वही माता रानी से मैं मांग रही हूँ कि माता रानी मुझे भी हिम्मत दे। तो आज मैं वही हिम्मत से आज मैं खड़ी भी हुई हूँ। तो चलिए यहाँ पे मैं चाय वगैरह बना ली थी, और क्योंकि सुबह में ना मैंने चाय नहीं बनाई थी अपने लिए, और मेरे साथ में जब भी मैं चाय बनाती हूँ ना एक्स्ट्रा मेरे साथ चाय बन ही जाती है। तो मुझे तैयार वगैरह होकर के स्कूल भी आना था, क्योंकि मैडम ने हमको कॉल करके बोला था कि कुछ छोटा सा प्रोग्राम है वो मैं रखना रखी हूँ, तो आप लोग प्लीज़ मदर सारी मदर आइएगा। तो वही हमको भी जाना था, तो मैं आ गई थी। और यहाँ पे ना एक्शन वगैरह करके बच्चों को सिखाया जाता है और प्रोग्राम वगैरह है मदर के सामने किया जाता है। और जितनी भी मदर है ना, इनीमिया के बारे में बताया जाता है, समझाया जाता है कि आपको क्या खाना चाहिए, कैसी चीज़ों को खाना चाहिए, घर में बना के खाना चाहिए, बच्चों को भी खिलाना चाहिए। तो वही सारी बातें सिखाती है मैम सब। और छोटा सा एक कार्ड वगैरह बना के अपने हाथों से ये जो बच्चे वगैरह सब अपने मदर को देते हैं और फ़ोटो शूट होता है। और ये सब जो फ़ोटो शूट वगैरह होता है ना, सब वहाँ पे गवर्नमेंट के तरफ, गवर्नमेंट के पास भेजा जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे फिर मैं बहुत एक दो घंटे का प्रोग्राम होता है मदर का, और मीटिंग वगैरह होकर उसके बाद फिर मैं घर आ गई थी। तो घर आकर के फिर मैंने कपड़े वगैरह चेंज कर लिए, जसनूर को भी मैंने सुला दिया है उधर। और अब यहाँ पे मैं खाने की भी तैयारी कर रही हूँ दोपहर का। तो यहाँ पे भी मैं आलू मटर की सब्ज़ी बनाऊँगी, तो वही मैं यहाँ पे मटर मैं छील रही हूँ। और साथ ही साथ अब इस वीडियो को भी करती हूँ विराम। ये था मेरा छोटा सा वीडियो। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, क्योंकि बहुत दिन बाद मैं वीडियो डाल रही हूँ, तो प्लीज़ इस वीडियो को भी प्यार और सपोर्ट दीजिएगा और कंटिन्यू और वीडियो जाएगा। तो चलिए अब मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ में। तब तक के लिए bye, love you all, take care.